नमस्कार मेरे प्यारे लाडलों, क्या हाल चाल? आई होप आप सब अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे। तो मेरे प्यारे भाई, आज के इस video में आपको बहुत ही शानदार तरीके से Copy लिखना सिखाएंगे। किस तरीके से Board exam में आप hindi की Copy को कैसे लिखें, ध्यान देना, hindi की Copy को आप कैसे लिखें कि आप पूरा का पूरा सौ में सौ number पा जाएं। सौ में सौ भाई आपको लेना है तो कैसे पाओगे, क्या उसमें रणनीति होनी चाहिए, किस तरीके से लिखें, ठीक है। तो देखिए, अगर आप पूरे के पूरे चैप्टर्स को अच्छे तरीके से पढ़े नहीं हैं तो आप अच्छे ढंग से पढ़ लीजिए, क्योंकि पूरा number पाने के लिए अच्छे खासे उसमें जानकारी की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत अक्षर बैठा के आपके लिख देने से number पूरा नहीं मिलने वाला है। तो अभी से जो हमारे द्वारा चैप्टर वाइज paper मिल रहा है, ध्यान देना, P Y Q, previous year question paper solution, वो आप सभी बच्चे परचेज कर सकते हैं। अगर एक सब्जेक्ट लेंगे उनतीस रुपये मिलेगा, अगर पांचों सब्जेक्ट एक साथ लेंगे तो मात्र निन्यानवे रुपये मिल जाएगा। जिन बच्चों को लेना है वो बच्चे seven nine nine two zero eight seven three eight two पर कांटेक्ट करें, ठीक है। और इसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे। साथ ही साथ आपको पी वाई क्यू, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज क्या है, previous year question paper solution. पाँच साल के अगर आप कर लेते हैं तो मेरी गारंटी है इसमें जो कंटेंट फंसेगा आपके Board exam में वो हंड्रेड में हंड्रेड वाला क्वेश्चन फंसेगा, याद रखना। दुनिया का कोई भी एग्जाम ले लो, उसमें से लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट क्वेश्चन उसी टॉपिक से रिलेटेड आते हैं जो पिछले साल पेपर हुए होते हैं। तो मैं उन्हीं को दे रहा हूँ, बिल्कुल सॉल्यूशन दे रहा हूँ। मैं जितना कंटेंट दूंगा आप उतना तैयार कर लो मेरे भाई, उतने में क्वेश्चन फंसेगा, बाहर से कुछ तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। मेन पॉइंट पर आते हैं। बात यह है कि Copy को कैसे लिखें। क्या Copy में प्रश्नों को उतारना जरूरी है? क्या पूरे प्रश्न उतार कर उसके नीचे आंसर को लिखना जरूरी है? तो मेरे भाई नहीं। देखो, Copy लिखने का तरीका ये है कि जैसे यहाँ पे मैं पहला प्रश्न लिया हूँ, खंड क का पहला प्रश्न, प्रश्नोत्तर संख्या क का एक का क।
एक का क में चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है, डी दिया है। तो लिखने का तरीका, कुछ लोग, कुछ बच्चे क्या करते हैं कि पहले का क का अगर ए सही है तो यहाँ पर ए लिख देंगे, ऐसा नहीं करना है। थोड़ा यूनिक्यू में आप लिखना है, ए लिख के। अब देखो इस पहले के, पहले के इस क का बी नंबर ऑप्शन राइट है, तो बी के साथ जो ऑप्शन सही है वो भी पूरा उसमें लिखना है। देखो मैंने क्या लिखा है, डिप्टी कलेक्टरी के लेखक अमरकांत हैं, इस कहानी का प्रकाशन 1955 ईस्वी में हुआ। मतलब अच्छे से, ठीक है, अच्छे ढंग से लिखा हुआ है। इसी तरीके से दूसरा, अब कुछ बच्चे ऐसे लिख देते हैं, जरा ध्यान देना, मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। कुछ बच्चे इस तरीके से भी लिख देते हैं, मतलब प्रश्नों को उतार के आ, इस तरीके से देखो, ये पहले प्रश्न उतारेंगे फिर उसका उत्तर देंगे। ये देखो प्रश्नोत्तर एक का क है और ये प्रश्न है, पूरा प्रश्न डिप्टी कलेक्टरी के लेखक हैं, ध्यान देना, डिप्टी कलेक्टरी के लेखक, चार ऑप्शन भी लिखेंगे, वासुदेव शरण अग्रवाल, अमरकांत, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। मैं उसी को अभी जो पेपर दिया था केवल उसमें वो सारी चीजें बता बता रहे हैं जो आपको जरूरत है, ठीक है। अच्छा, ये कौन से बच्चे करते हैं जो बाहर जाके कमाई करते हैं फिर एग्जाम में आते हैं, ठीक है, बाहर जाके पैसे की किल्लत होती भाई, बेरोजगारी का दौर चल रहा है, तो ये बच्चे फॉर्म डाल देते हैं। जब Board exam होता है तो बाहर से आते हैं, मुंबई दिल्ली कमाने चले जाते हैं, इनकी भी एक मजबूरी है, क्या किया जाए। तो बाहर से जब आएंगे तो उनको तो कुछ पता नहीं है लिखने के लिए, तो क्या करते हैं, पहले प्रश्न उतारते हैं। प्रश्न क्यों उतारते हैं? क्योंकि उन्हें उत्तर पता ही नहीं है, तो सोच रहे हैं कपिया प्रश्न ही से भर दिया जाए, और उसके बाद अगल बगल से कुछ मिल गया तो ठीक है, नहीं तो इसमें से कोई एक ऑप्शन लिख देंगे, ठीक है। ये वही बच्चे करते हैं जो रोज पढ़ते हैं, वो बच्चे ऐसे नहीं लिखते। ऐसे देखो दूसरे प्रश्न, दूसरे प्रश्न को यहाँ पे उतार दिया, दूसरे प्रश्न को उतारा, चार ऑप्शन उतारा और उसमें से जो सही है वो क्लिक कर दिया, और नहीं आ रहा है तो जो मन में आया बोला बजरंगबली की जय, जिस पे उंगली पड़ गई सही है उसी का ऑप्शन लिख दिया। मतलब सब काम राम भरोसे, ठीक है। तो इस तरीके से प्रश्नों को आपको कभी नहीं उतारना है, ठीक है, आपको केवल आंसर लिखना है। और मैं लिखने का तरीका आपको बता दिया कि किस तरीके से आपको लिखना है।
ठीक है, क्या तरीका है, क्या कैसे है। देखो मैं यहाँ पे आपको बताया कि प्रश्न लिखना है, उसके ऑप्शन का उत्तर लिखना है। ठीक है, प्रश्न लिखना है, उसके ऑप्शन का जो भी सही है इस तरीके से आप लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे गद्यांश पद्यांश भी कैसे लिखना है जरा ध्यान देना। अब गद्यांश पद्यांश की बारी आती है। गद्यांश में क्या है मेरे लाडलो, प्रश्नोत्तर संख्या तीन का क, ठीक है, ये तीन का क है। तीन के क में ये जो गद्यांश है इसका आप क्या करोगे, जो गद्यांश लिखा होता है उसमें शुरू का तीन चार अक्षर लेंगे, फिर डॉट डॉट लास्ट का तीन चार अक्षर लिख देंगे। ठीक है, और ये यहाँ पे प्रश्नोत्तर एक का जो भी उसमें प्रश्न पूछा गया है उसका उत्तर यहाँ पे लिख देंगे। अच्छा, इसमें प्रश्न क्या पूछा गया था ये भी देख लेते हैं हम लोग। इसमें प्रश्न क्या पूछा गया था मेरे लाडलो, जरा ध्यान देना। हाँ, हाँ देखो इसमें प्रश्न क्या पूछा गया था, आ जाते हैं यहाँ पे दो का क में। हम्म, देखो निम्नलिखित में से अयोध्या सिंह थ्री तीसरे में होगा। हाँ तीसरे में देखिए जरा, तीसरे में है ये। ठीक है, दिए गए गद्यांश पर आधारित मिलकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अभी मैंने यही तीन चार लाइन शुरू में लिखा था, ध्यान देना सही बच्चे। अभी मैंने यही शुरू से तीन चार लाइन लिखा था, साहित्य कला नृत्य गीत, और लास्ट का ये वाला अक्षर स्वीकार करता है। ठीक है, ये लिखा था डॉट डॉट करके। अब देखो इसमें पहला प्रश्न क्या बनता है, पहला प्रश्न ये बनेगा, ध्यान देना। मानसिक और स्वास्थ्यकर शब्दों के अर्थ लिखिए। मानसिक और स्वास्थ्यकर शब्दों के क्या लिखना है मेरे लाडलों, अर्थ लिखना है। ठीक है, क्या लिखना है, अर्थ लिखना है। तो यहाँ पे अर्थ में आप देख सकते हैं, अर्थ में क्या है जरा ध्यान देना। अर्थ में आपके ये रहेंगे, उत्तर यहाँ से है। आ, हाँ यहाँ से उत्तर देखिए, उत्तर यहाँ से है। का नंबर, साहित्य कला नृत्य गीत आमोद प्रमोद अनेक रूप में राष्ट्रीय जन अपने मनोभावों को प्रकट करते हैं। तो इस तरीके से उसका उत्तर देना है, लेकिन हमें क्वेश्चन नहीं उतारना है, हमें इस तरीके से ही करना पड़ेगा। ये चीज याद रखना, ये Copy likhane Ka ढंग होता है, कोई बच्चा पूरा प्रश्न नहीं उतारेगा, हमें इस तरीके से लिखना है। देख रहे हैं ना, एकदम झक्कास तरीके से। तीसरे का ख का उत्तर है, हाँ ठीक है, इस तरीके से आगे पीछे थोड़ा हो गया है इसमें। तीसरे का अंगा, चौथे का है ये, ठीक है। इस तरीके से आप उत्तर लिखना, प्रश्नों को नहीं उतारना है और बढ़िया एकदम ललचौआ अक्षर के साथ लिखना, ठीक है।